आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए हमसे क्या बोला है कि if f x is equals to root of cosec square x minus two sin x cos x minus one upon tan square x where x belongs to this interval then f double dash sorry f dash x eleven pi by six ये कितना होगा। तो चलिए इस फंक्शन को पहले यहाँ लिख लेते हैं जो भी हमें गिवन है। तो देखिए क्या गिवन है, देखिए f x equals to root ये है cosec square x minus two sine x cos x minus one upon tan square x, ये दिया गया है, ठीक है। तो देखिए अब इस फंक्शन को हम देखिए इसकी फंक्शन की जो है इसको और सिंप्लीफाई करेंगे। तो देखिए ये सिंप्लीफाई करने के लिए इतना पार्ट जो है मैं इधर साइड में इसकी वैल्यू निकाल लेता हूँ, फिर इसी में पुट कर देंगे हम। तो देखिए मैं लिखूंगा कि cosec square x minus one upon tan square x, ठीक है। इसको हम चेंज करके कैसे लिख सकते हैं, कोसेक स्क्वायर एक्स क्या होता है, one upon sine square x, तो इसको ऐसे लिख दिया, माइनस टेन स्क्वायर एक्स क्या होता है, sine square x, tan square x होगा नीचे साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स ऊपर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि टेन क्या होता है साइन बाय कॉस, तो ये आ जाएगा cos square x by sine square x, और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी देखिए one minus cos square x upon sine square x. तो देखिए इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, one minus cos square x क्या होता है sine square x, so sine square x upon sine square x which is one, ठीक है। तो देखिए जिस पार्ट को मैंने येलो से शेड किया है उसको हम वन लिख सकते हैं, और देखिए वन लिख सकते हैं मतलब वन की जगह मैं देखिए ये भी चीज़ लिख सकता हूँ sine square x plus cos square x, क्यों, क्योंकि देखिए sine square x plus cos square x क्या होता है वन। तो देखिए हम येलो वाले शेडेड पार्ट को sine square x plus cos square x से चेंज कर देंगे। हम ये क्यों चेंज कर रहे हैं, क्योंकि देखिए फिर इधर क्या हो जाएगा cos square x plus sine square x आ जाएगा और minus two sine x cos x है। तो देखिए स्क्वायर रूट हटाने के चांसेस है, क्योंकि ये sine x plus cos x तो sorry sorry sine x minus cos x the whole square बन जाएगा। तो चलिए इस तरह से हम इस इसको जो है एफ एक्स को हमने चेंज कर लिया। तो एफ एक्स हमारा क्या हो गया, देखिए इधर ये हो जाएगा root over sine square x plus cos square x minus two sine x cos x, ये चेंज हो गया, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हमने एफ एक्स को चेंज कर दिया। तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं कि f x equals to root over sine x minus cos x the whole square. अब देखिए स्क्वायर और ये वाला कैंसिल करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये value mod of.
Sine x minus cos x, ठीक है। f x की वैल्यू हमारे पास ये चीज़ आ गई कि mod of sine x minus cos x, ये चीज़ आ गई क्योंकि देखिए स्क्वायर रूट जो लेंगे हम किसी भी स्क्वायर का तो देखिए मॉड एक्स उसका आंसर होता है, तो ये चीज़ आ गया हमारे पास, ठीक है। अब देखिए यहाँ हमें एक्स का इंटरवल क्या दिया गया है, 7 pi by 4 से लेके 2 पाई। तो देखिए हम अगर साइन एक्स और कॉस एक्स का ग्राफ देखें इस वाले इंटरवल में, तो देखिए इस तरह से मैं अगर बना दूँ, ये मेरी एक्स एक्सिस, ये मेरी वाई एक्सिस, और ये देखिए ये है समझ लीजिए ये पाई और ये 2 पाई। तो देखिए यहीं पे कहीं इस तरह से मैं बनाऊंगा, ये पाई बाई टू होगा और ऐसे ही यहाँ पे जो है ये थ्री पाई बाई टू होगा। तो देखिए इधर अगर साइन एक्स का कॉस एक्स का ग्राफ बनाऊँ मैं तो देखिए साइन एक्स का ग्राफ तो इस तरह से होगा, ठीक है। ये रहा मेरा साइन एक्स का ग्राफ जिसको मैंने रेड कलर से बनाया, और कॉस एक्स का ग्राफ देखें तो देखिए इस तरह से आएगा ये, ठीक है। तो देखिए हम बोल सकते हैं कि हमारा इंटरवल कौन सा है, इंटरवल है 7 pi by 4, यानी यहाँ कहीं आएगा। देखिए इतना इंटरवल का देखिए हमें वैल्यूज़ देखना है, तो यहाँ मैं बोल सकता हूँ कि इस इंटरवल में cos x greater than 0 है और sin x less than 0 है, जो ये हमारा रिक्वायर्ड इंटरवल है 7 pi by 4 से लेके 2 pi by two पाई तक का, ठीक है। इतने पार्ट में आएगा। तो देखिए यहाँ दिख रहा है कि हमें पूरा साइन एक्स का ग्राफ क्या है लेस देन 0, कॉस एक्स का ग्राफ क्या है ग्रेटर देन 0। तो देखिए हम इस मॉड को ओपन उस तरह से करेंगे, ठीक है। तो देखिए हमारा f x जो है ये हम किस तरह से लिखेंगे, देखिए अभी क्या है mod of sine x minus cos x था, तो देखिए ये इसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव रहनी चाहिए। तो देखिए अगर हम इसको, इसको ऐसे लिखते हैं कि sine x minus cos x, तो देखिए साइन एक्स नेगेटिव है और माइनस कॉस एक्स यानी कॉस एक्स पॉजिटिव, तो नेगेटिव माइनस समथिंग पॉजिटिव या नेगेटिव ही होगा। तो देखिए हमें इसको माइनस साइन से ओपन करना पड़ेगा। क्यों क्यों क्योंकि देखिए कॉस एक्स नेगेटिव है और सॉरी कॉस एक्स पॉजिटिव है, साइन एक्स नेगेटिव है, और ये मॉड की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आती है, तो हमें इसको माइनस साइन से ऊपर करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए हमारा फंक्शन क्या हो गया, minus sine x plus cos x, ठीक है। देखिए माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया तो इस तरह से हो गया। अब हमें क्या निकालना है, f dash x, f dash x की वैल्यू पूछी है, तो देखिए माइनस साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, माइनस कॉस एक्स, और साइन कॉस एक्स का डेरिवेटिव होगा माइनस साइन एक्स। और एफ डैश एक्स कहाँ पूछा है, देखिए 11 pi by 6 पे, तो ये आ जाएगा f dash x minus sorry equals to minus cos eleven, eleven pi by six Minus sine eleven pi by six, ये चीज़ आ गई, ठीक है। अब देखिए इलेवन पाई बाई सिक्स जो है
ये फोर्थ क्वाड्रेंट में आता है, ठीक है। तो देखिए हमें पता है फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, negative and sine, sorry cos क्या होगा, पॉजिटिव होगा और साइन नेगेटिव होगा। तो देखिए ये जो चीज़ है पूरी ये किस तरह से ओपन होगी, देखिए माइनस, इसको हम चेंज करके लिख देंगे two pi minus pi by six, ठीक है, minus sine two pi minus pi by six, ये चीज़ हो गई। अब देखिए यहाँ क्या होगा, यहाँ ऐसे होगा कि देखिए ये जो माइनस, अब देखिए cos two pi minus pi by six ये क्या हो जाएगा, कॉस पाई बाई सिक्स, ये चीज़ हो जाएगी, और minus of sine two pi minus pi by six ये क्या हो जाएगा, minus sine pi by six, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हमने क्वाड्रेंट वाइज जो है इस तरह से ये ट्रिग्नोमेट्रिक जो है रेशियोज चेंज हो जाएंगी। तो देखिए क्या हो गया, minus cos pi by six क्या होता है, कॉस थर्टी, कॉस थर्टी होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये होगा minus root three by two and minus of minus plus sine pi by six क्या होता है, वन बाई टू, तो इस तरह से आ जाएगा। तो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा one minus root three by two. तो अगर अगर ऑप्शंस देखें हम तो ऑप्शन में देखिए one minus root three by two option one सही आंसर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।